Hi guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक अमेजिंग सी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। चाहे आपके हाथों पैरों पे सालों पुराना कालापन जमा हुआ, जिद्दी सी मैल जमा हुई, इसको पहली बार में कम्प्लीटली ख़त्म कर आपको बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग फीट मिलने वाले हैं। हाथों पैरों पे चाहे सालों पुरानी जिद्दी सी मैल हो, टैनिंग हो, अगर आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो उसमें भी ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करती है। गाइस, पार्लर में जाके बहुत ज़्यादा महंगे से मैनिक्योर और पेडिक्योर हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन घर में आप इसकी मदद से बहुत ही ईजीली अपने हाथों पैरों के कालापन को, जिद्दी सी मैल को जो है सालों पुरानी जमी जिद्दी सी मैल को वन टाइम में ही निकाल सकते हो और ये अमेजिंगली वर्क करता है। गाइस, अगर आप बहुत सारी रेमेडीज ट्राई करके थक चुके हो तो ये रेमेडी जो है अमेजिंगली वर्क करने के साथ साथ पहली बार में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आपको सालों पुरानी जो है टैनिंग जमा हो गई, जिद्दी से मैल जमा हो गई जो निकलने का नाम नहीं लेती, तो पहली बार में जो है आप इसकी मदद से बहुत ही इजीली सालों पुरानी टैनिंग को कम्प्लीटली खत्म कर पाएंगे। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियोस थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। अच्छा जी, तो यहाँ पे सबसे पहले जो है गैस पे मैंने एक पतीले को चढ़ा दिया है। उसके बाद जो है रिक्वायर्ड अमाउंट हम इसमें जो है पानी को ऐड करेंगे। इतना पानी आपने ले लेना है जिसमें आप अपनी फीड को अच्छी तरीके से डीप कर सको। अच्छा जी, उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने रिक्वायर्ड अमाउंट जो है वाटर को ले लिया है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे टर्मरिक। गाइस, टर्मरिक के हमारी स्किन पे बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले ये अमेजिंग ग्लो हमको प्रोवाइड करता है, हीलिंग का बहुत अच्छा काम करती है टर्मरिक। यहाँ पे हाफ चम्मच के करीब जो है टर्मरिक को हमने डाल देना है। अच्छा जी, टर्मरिक जो है सालों से हमारी सुंदरता को निखारने के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। उपटन में भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं। गाइस, क्या आपको पता है हाथों पैर की टैनिंग जो है टर्मरिक उसमें बहुत ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करती है। चाहे आपको बहुत सालों से बहुत जिद्दी से टैनिंग जमा हो गई हो ना, तो उसमें जो है ये अमेजिंगली वर्क करती है एंड टैनिंग को कम्प्लीटली ख़त्म करने में हेल्प करती है।
अच्छा जी, उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कॉफ़ी का एक पाउच। मेरे पास ये अवेलेबल था तो मैंने ये डाला है, आपको जो भी सूट करती है आपने वो डाल देना है एक चम्मच के करीब। यहाँ पे मैंने एक पाउच को ले लिया है। गाइस, कॉफ़ी जो है इंस्टेंट ब्राइटन अप करता है अपने हाथों पैरों से कालेपन को, सालों से जमी कालेपन को जो है बहुत ही ईजीली वन टाइम में निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और कॉफ़ी जो है आपकी स्किन को इंस्टेंट ब्राइटन अप करता है। एक पाउच डाल के जो है इसको अच्छी तरीके से आपने चलाते रहना है।
अच्छा जी, उसके बाद दो से तीन स्लाइसेस मैंने लेमन के इसमें डाल दी है। लेमन के हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये हमारी स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करता है। लेमन में होता है भर भर के विटामिन सी। लेमन स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लेमन में होता है भर भर के विटामिन सी।
गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लेमन में होता है भर भर के विटामिन सी, जो आपके टैनिंग को कम्प्लीटली खत्म करता है। आप सभी लोगों को पता है कि विटामिन सी के जो है हमारी स्किन पे बहुत सारे फायदे हैं और लेमन जो है स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली वर्क करता है। अच्छा जी, जब हम इसको वाटर में ऐड करेंगे तो इसमें जितना भी रस है, जितनी भी गुडनेस है, सभी ये पानी में आ जाएगी और इसके डबल बेनिफिट्स हमको जो है मिलेंगे। आपने लेमन को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट्स होते हैं और लेमन जो है तेज़ी से मैल काटने की इसमें सलाहियत होती है। तो यहाँ पे जो है दो से तीन स्लाइस लेमन के मैंने इसमें डाल दिए हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पे जो है एक शैम्पू के पाउच को इसमें मैं डाल दूंगी। जो भी आप शैम्पू इस्तेमाल करते हैं वो शैम्पू को जो है आपने इस्तेमाल करना है। मेरे पास ये शैम्पू है, मैं इसको जो है मुझे ये सूट करता है। मेरे पास ये शैम्पू है जो मुझे सूट करता है तो मैंने इसके इस्तेमाल किया है। आपके पास जो भी हो जो आपको सूट करता हो आपने ऐड करना है। गाइस शैम्पू क्या करता है, आपकी स्किन से जो है कालापन को, मैल को, टैनिंग को निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जितनी भी सारी डेड स्किन सेल्स है, कालापन है, जिद्दी सी मैल है सालों पुरानी, उसको निकालने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली हेल्प करता है। और ये बहुत ही अच्छा एक ट्रीटमेंट है हमारे हाथों पैरों की लाइटनिंग के लिए।
उसके बाद आपने क्या करना है, इसको हल्का सा वार्म रखना है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है, हल्का सा वार्म, इतना वार्म जिसमें आप अपने हाथों पैरों को अच्छी तरीके से डिप करें। गाइस ट्रस्ट मी, ये इतनी अमेजिंग रेमेडी है, चाहे सालों पुराना हाथों पैरों पे कालापन हो, टैनिंग हो, उसको कम्प्लीटली वन टाइम में ही निकाल आपको ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। उसके बाद इसमें जो है एक टीस्पून जो है मैं ग्लिसरीन को ऐड करूँगी। ग्लिसरीन जो है आपके हाथों पैरों को सॉफ्ट बनाएगा और ग्लिसरीन नेचुरल तरीके से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, सॉफ्ट बनाता है ना, hydrate रखता है। तो यहाँ पे हाफ चम्मच के करीब जो है मैं ग्लिसरीन को इसमें ऐड कर दूंगी। गाइस जो भी इंग्रेडिएंट मैंने आपको बताया है ये बहुत ही इजीली आपको घर से ही मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं रखा है, लेकिन ये इतनी ज़्यादा अमेजिंग रेमेडी है। पार्लर में जाके महंगे से manicure pedicure करना हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन घर घर में आप कुछ मिनटों में ही अपने हाथों पैरों के कालापन, जो सालों से जमा कालापन है, उसको बहुत ही ईजिली निकाल सकते हैं। एंड ये इतनी ज़्यादा अमेजिंग है, ये आपकी स्किन को फ्लॉलेस एंड ब्यूटीफुल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो जो लेमन के जो हमने स्लाइसेस कट करके इसमें डाले थे, उससे अच्छी तरीके से अपने हाथों पैरों को मसाज करना है, क्योंकि लेमन जो है आपके नाखून से जो है, नेल्स से जो है पीलेपन को निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। गाइस इसमें जो भी इंग्रेडिएंट मैंने डाले हैं ये आपकी स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। गाइस सी द डिफरेंस, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहली ही बार में ये इतना ज़्यादा ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने में आपको हेल्प करता है, इंस्टेंट ब्राइटन अप करता है और आप घर में कुछ मिनटों में ही सालों पुराने कालापन को बहुत ही ईजिली निकाल सकते हो। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग जो है रेमेडी है। एंड पार्लर में जाके महंगे से manicure pedicure करना हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन घर पे आप इसको बहुत ही ईजिली जो है इस्तेमाल करके सालों पुराना टैनिंग को ख़त्म कर सकते अच्छा गाइज़, उसके बाद आपने क्या करना है, हाफ लेमन को ले लेना है, उसमें हल्का सा टर्मरिक को ऐड करना है और उसके बाद जो है अच्छी तरीके से अपने हाथों पे पैरों पे जो है मसाज करना है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, ये आपके टैनिंग को, आपके नाखूनों से पीलेपन को कम्प्लीटली ख़त्म कर आपको ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। टर्मरिक जो है एंटीसेप्टिक का भी काम करती है और हीलिंग का भी काम करती है और ये आपको ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जो लेमन होता है इसमें भर भर के विटामिन सी होता है, तो ये हमारी स्किन की लाइटनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंगली काम करता है। तो गाइस इस तरीके से आपने पाँच से जो है तीन से पाँच मिनट अच्छी तरीके से मसाज करना है एंड देन जो है नॉर्मल वाटर से अपने हाथों पैरों को वॉश करना है। गाइस आप देखोगे पहली बार में बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग स्किन
है। अगर आप पार्लर जाके महंगे से manicure pedicure नहीं करना चाहते और बहुत ज़्यादा जो है पार्लर में मैनिक्योर एंड Pedicure जो है कॉस्टली होता है, हर कोई उसको अफोर्ड भी नहीं कर सकता, लेकिन बहुत कम खर्च में आप इसको जो है घर में ईजिली कर सकते हो। सालों पुराना टैनिंग कम्प्लीटली ख़त्म कर आपको ग्लोइंग फ्लॉलेस स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो है आपकी जो स्किन है बहुत ज़्यादा ग्लोइंग एंड फ्लॉलेस नज़र आती है। And then fifteen to ten ten to fifteen minutes के लिए आपने जो है इसको अच्छी तरीके से डिप करना है एंड देन अपने हाथों पैरों को नॉर्मली आपने वॉश कर लेना है। पहली बार में बहुत अच्छा खासा ग्लोइंग रिजल्ट आपको मिलने वाला है। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, मैंने वीडियो में बना रही थी इसलिए मैंने इस तरीके से किया है। आप शावर लेते टाइम इसको ज़रूर से करें एंड कोई भी आपका फेवरेट मॉइस्चराइज़र आपने ज़रूर से अप्लाई करना है। गाइस ट्रस्ट मी, पहली बार में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट आपको देगा। अच्छे रिजल्ट पाने के लिए वीक में एक बार इसका इस्तेमाल ज़रूर से करना है। आई होप कि वीडियो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। अगर ऐसा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.